हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Savi's Kitchen में। आज हम बनाएंगे सर्दियों की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। आज हम बनाएंगे गुड़ मखाना, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और सर्दियों के मौसम में इसको बनाकर खाएंगे तो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा। मखाने के अंदर भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन होता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमें यहाँ पर दो कटोरी मखाने लेने हैं और एक कटोरी हमें यहाँ पर गुड़ लेना है। मखाने हमें यहाँ पर इस तरह से फूले फूले लेने हैं और गुड़ को हमने यहाँ पर कूट करके तैयार कर लिया है बारीक टुकड़ों में। आप चाहे तो यहाँ पर कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पर एक कढ़ाई लेनी है और इसमें डालना है देसी घी। देसी घी को अच्छे से हमें गर्म कर लेना है। जब हमारा घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हमें यहाँ पर मखानों को डाल करके भून लेना है। मखाने को हमें यहाँ पर तब तक भूनना है जब तक कि ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाता। तो इसको हमें धीमी धीमी आंच पर क्रिस्पी करना है। जितना आप इसको क्रिस्पी करेंगे उतने ही ये टेस्टी बन करके तैयार होंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, क्रिस्पी बनते हैं। जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे फटाफट से बन करके तैयार हो जाते हैं। सर्दियों के मौसम में गुड़ की बनी हुई हर चीज़ हमें अच्छी लगती है। मखाने की जो ये बॉल्स हम बना करके तैयार करेंगे ये बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती हैं। बच्चे तो बिल्कुल भी इसको नहीं छोड़ेंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती हैं। तो फ्रेंड्स, मखाने हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। मखाने के अंदर भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है, जो कि हमारे हार्ट के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। बीपी को कंट्रोल में रखता है और डाइजेशन भी हमारा इससे अच्छा रहता है। मखाने को खाने से पूरा दिन शरीर में एनर्जी बनी रहती है, स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो मखानों को अच्छे से भून लिया है और यहाँ पर इसको अच्छे से क्रिस्पी कर लिया है। इस तरह से आप चेक कर लें, उसके बाद इसको एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। वापस से कढ़ाई लेंगे और इसमें हमें यहाँ पर आधी छोटी चम्मच घी डालना है और घी को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हमें यहाँ पर गुड़ को डाल देना है। घी डालने से क्या होगा कि हमारा जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, जलेगा नहीं और घी से जो इसका टेस्ट है वो भी बढ़ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से गुड़ को डाल देना है और इसको धीमी धीमी आंच पर हमें मेल्ट करना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर शुरू से आखिर तक लो रखनी है, हाई नहीं करनी है। ज़्यादा हाई करेंगे तो जो है गुड़ हमारा जल जाएगा और टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमें गुड़ की चाशनी बना करके तैयार कर लेनी है और बस इस तरह से लगातार हमें चलाते जाना है और इसको लगातार चलाते जाना है जब तक कि ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता है। और मेल्ट होने के बाद इस तरह से हमें इसको अच्छे से फेंटते जाना है। जितना हम इसको अच्छे से फेंटेंगे उतने ही क्रिस्पी और क्रंची हमारी मखाना बॉल्स बन करके तैयार होंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हल्के हल्के से बबल्स आने लग गए हैं। तो यहाँ पर हमें इसको बीच में चेक कर लेना है कि हमारी जो चाशनी है वो परफेक्ट बन करके तैयार हुई है या नहीं हुई है।
अगर आपको लगे कि आपका गुड़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप यहाँ पर दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको पकाते हुए में यहाँ पर दस मिनट हो चुकी है। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, कटोरी में इस तरह से हमें पानी लेना है नॉर्मल, और दो से तीन ड्रॉप्स हमें यहाँ पर गुड़ के डाल देनी है। और ये अगर अच्छे से टूट रहा है गुड़ पानी के अंदर तो इसका मतलब है कि चाशनी हमारी बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार हुई है। अगर गुड़ अच्छे से नहीं टूट रहा है तो हमें चाशनी को वापस से पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, दस सेकंड हो चुकी है, तो अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से गुड़ यहाँ पर टूट रहा है। तो इतना ही हमें यहाँ पर इसको पकाना है। तो हमारी चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार हुई है। तो बस अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे मखाने को, और मखाने को डालने के बाद अच्छे से हमें इसको चला देना है और गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर ऑफ़ कर देनी है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो गुड़ है वो अच्छे से कोट हो जाए मखानों के ऊपर। और बस फटाफट से हमें इसको एक थाली में निकाल लेना है। तो थाली को हमें पहले से ही घी से ग्रीस कर लेना है, क्योंकि इस समय हमें इतना टाइम नहीं मिलेगा, बहुत ही जल्दी से ये गुड़ जो है जम कर के तैयार हो जाता है। तो मैंने पहले से ही थाली तैयार करके रखी हुई है और हम यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हमें थाली के अंदर ट्रांसफ़र कर देना है। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर फटाफट से डालना है क्योंकि जो है बहुत ही जल्दी से गुड़ जम जाता है। तो हम इस तरह से डाल देंगे और चम्मच की मदद से हमें यहाँ पर इसको अच्छे से प्लेट के अंदर इस तरह से फैला देना है। इसको हमें यहाँ पर अलग करना है। हल्का सा जब ये मखाना ठंडा हो जाएगा तब हमें इसको हाथों की मदद से अलग कर लेना है, क्योंकि बाद में ये बिल्कुल जम जाएगा, अलग नहीं होगा। तो हमें यहाँ पर जब हल्का सा ठंडा हो जाएगा तभी हमें यहाँ पर इसको अलग कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें एक एक मखाने को उठाना है और दूसरी प्लेट में हमें यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेना है। बहुत ही क्रिस्पी makhana balls हमारी बन करके तैयार होती है और ये बिल्कुल भी नहीं चिपकती है और बहुत ही जल्दी से सेट हो जाती है। तो दो से तीन मिनट के अंदर ही makhana balls बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएँगी। तो आपको यहाँ पर फटाफट से इसको इस तरह से एक बर्तन में अलग से निकाल करके रख लेना है ताकि ये आपस में चिपके ना। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। एक लाइक का बटन है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सभी बॉल्स को मैंने अलग कर लिया है और दो से तीन मिनट में ही हमारी बॉल्स बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी हैं। बहुत ही टेस्टी हमारी बॉल्स बन करके तैयार हुई हैं। तो यहाँ पर हमने मखाने को भी अच्छे से भून लिया था, जिससे कि ये देखिए हमारी बॉल्स बिल्कुल क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है। अगर आप यहाँ पर मखानों को अच्छे से नहीं भूनेंगे तो आपकी बॉल्स क्रिस्पी नहीं बनेंगी, इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
तो आप एक बार इस बॉल्स को ज़रूर बना करके देखना, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी हमारी ये बॉल्स बन करके तैयार होती हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पर दो से तीन चम्मच सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में तिल भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। तो मैंने यहाँ पर नहीं डाला है, आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जब हमारी बॉल्स अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हमें इसको एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। ये इसी तरह से क्रिस्पी बनी रहेंगी, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होंगी, बहुत ही टेस्टी हमारी क्रिस्पी बॉल्स बन करके तैयार हुई है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।